अभी हम लोग जनता चौक पे हैं और बीते दिनों यहाँ पर देखिए कि इनके गाड़ी से बैटरी का चोरी हो गया है और के नगर थाना से प्रशासन के लोग आए हैं। सर, क्या सूचना आप लोगों को यहाँ पर मिली थी?
सूचना मिली कि एक चोर को पकड़ के रखा गया तो उसी सूचना पर हम लोग यहाँ आए हैं।
हम्म,
तो यहाँ का लोग जनता चौक पर पूछने पर बताया कि जहाँ बेचा है वहाँ रिकवरी के लिए गया हुआ है।
हम्म, अच्छा।
हम उस उस लोग को चोर को खोजबीन कर ही रहे हैं।
अच्छा।
पता चलने पर हम उसको ले जाएँगे।
आपको केवल अभी सूचना मिला उसके बाद आ गए कोऑपरेट किया यहाँ से ये लोग बताए आपको?
आ गए। बताए कि पब्लिक मूवमेंट थी, पब्लिक लोग ले गया है कि ठीक है कहाँ कहाँ बेचा है, उसको रिकवरी कराएँगे।
हाँ हाँ। अच्छा। हम्म
यही बात का सूचना मिला है।
हम्म
तो उसी इंतज़ार में हम हैं कि आखिर है कहाँ वह व्यक्ति जिसको पकड़े हुआ है, वह व्यक्ति है कहाँ।
अच्छा। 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 अच्छा।
या मेरा नाम हुआ विजय कुमार यादव, के नगर थाना, एएसआई।
क्या परिचय हुआ सर आपका? अच्छा। तो आप देख सकते हैं के नगर थाना से प्रशासन के लोग आए हैं और यही घर है इनका और इनका ये गाड़ी था और गाड़ी से बैटरी खोल लिया गया। अ, क्या नाम हुआ आंटी आपका?
अनीता देवी।
अनीता देवी।
जी सर।
आप ही के गाड़ी से बैटरी चोरी हुआ है, कैसे हुआ?
हाँ सर। रात में तो बारह बजे तक हम लोग जगे हुए थे सर, तब तक तो नहीं हुआ था चोरी। अब बारह बजे के बाद चोरी हुआ होगा तो हम लोग नहीं देखे रात में, लेकिन सुबह में उठे तो देखे कि गाड़ी का बैटरी खुला हुआ है।
हम्म।
हाँ तो यही हम लोग सोचे आज मान लिया जाए बैटरी खोल के लेके गए, कल के आएगा तो और कुछ लेके जा सकते हैं। तो यही लिए हम लोग जो है प्रशासन का खबर किए तो आए प्रशासन।
हम्म। कौन थाना को फ़ोन किए थे?
के नगर थाना का।
के नगर थाना। आप ही लोग फ़ोन किए थे?
हाँ हम ही लोग फ़ोन किए थे सर।
हाँ। अच्छा, तो बैटरी जो खुला था, कितना बजे रात का ये मामला है?
तो ये तो हम लोग नहीं जाने सर जो कितना बजे का मामला है, लेकिन हम लोग सुबह में पाँच बजे उठे तो देखे कि गाड़ी में बैटरी नहीं है।
हम्म।
तो इसीलिए हम लोग सोचे कि मान लिया जाए हम लोग के तीन ठो चार ठो गाड़ी है, सब बाहर में रहता है, आज बैटरी चोरी हुआ, कल के हो सकता है कि गाड़िए लेके चले जाएँ।
अच्छा।
तो इसीलिए हम लोग पहले से सचेत हो गए और वो प्रशासन को खबर कर दिए जो चोर जब पकड़ा गया है तो उसको सज़ा मिलना चाहिए।
क्या नाम था, कुछ नाम वाम बताया था?
नाम तो हम नहीं जाने सर, नाम बताया कि नहीं बताई, हम तो घर में थे, ये भी हमको नहीं पता था।
अच्छा। कितना लोग थे वो लोग?
वो लोग था शायद आठ दस आदमी था, सब पकड़ के लेके गया था, तो उसको बैठा कर रखे हुआ था।
अच्छा। हम्म।
अब नाम वो लोग पूछे, पूछा होगा, लेकिन हम तो नहीं जाने सर।
नहीं जाने, नाम पता ही नहीं उन लोगों का।
नहीं, हम नहीं जाने। हम नाम पता होगा, बेटा लोग पूछा था उससे, लेकिन हम तो घर में थे तो हमको नहीं पता है।
हम्म।
वो लोग वो पूछा होगा तो वो लोग को बताया होगा।
आपको कब पता चला कि मेरा गाड़ी का बैटरी खुल गया? कब देखे?
पाँच बजे सुबह में देखे सर।
सुबह में।
हाँ सुबह में देखे, सुबह में देखे कि गाड़ी में बैटरी नहीं है।
अच्छा। आप ही का गाड़ी आप ही।
पति चलाते हैं?
हाँ पति चलाता है गाड़ी।
अच्छा।
पति चलाते हैं गाड़ी। बेटा भी गाड़िए चलाते हैं, सब गाड़ी मेरा स्कूल में ही चलता है।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम अनीता देवी।
घर कहाँ हुआ?
घर तो यहाँ लक्ष्मी नगर, बाघमारा लक्ष्मी नगर।
अच्छा। तो ये देखिए कि ये अनीता देवी है और बगमारा लक्ष्मी नगर में घर पड़ता है। बीते दिनों रात में कुछ चोर के द्वारा इनका गाड़ी का बैटरी खोल ले गया। लेकिन हालांकि बैटरी की बात करें तो कोई बड़ी बात नहीं है, छोटा मोटा है। लेकिन सवाल ये उठता है कि पूर्णिया में आए दिन इस तरह का घटना रोज होता है। छीन छान की बात करें, मर्डर की बात करें, उसके बाद मारपीट की बात करें, दिन दहाड़े हो जाता है। लोग घर से निकलते हैं, आप देखते हैं कि घर से निकला दरवाजे पे गोली मार दिया, ऑफिस से बाहर निकला गोली मार दिया, सब्जी लेने के लिए मार्केट निकल निकलती है महिलाएं, गले से उसका चैन छीन लिया जाता है। इस तरह का घटना हर दिन लगभग हो रहा है और प्रशासन का कितना कंट्रोल है वो सब आप सबके सामने है।